हेलो एवरीवान वल्कम बैक टू मैज जानल आज में आपके साथ जो वेक्स शेयर करने जारी हूँ हर्बल वेक्स है एंड अफोर्डीबल प्राइज में आपको मिल जाती है सो ये जो वेक्स है मार्किट में न्यू है एंड इसके इलावा किस तरहा की है क्या इसको यूज करके आपके हेयर प्रापर तरीके से रिमूब हो जाते हैं नीट अंड आपके स्किन होती है या नहीं सो फुल डीटेल शेयर करूंगी बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है अगर आप मेरे चैनल में न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जो बैल आइकन अउसे ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जितनी भी वीडियो इंप्रूफ कॉलेटी के साथ आपको मिलती हैं इसके इलावा इसमें आपको उस टॉक्च मिलता है और बहुत आची तरह से आपके हैर को ये रिमॉट कर देती हैं इसकी इलावा इसमें में होता है पेंई-प Síl Youtube में इसके इसमे facade अए जैसे ही आप वहां करते हैं इस वैक्स की हेल्प से तो आपकी स्किन बहुती स्मूथर हो जाती है सौफटर हो जाती है नीट एंड क्लीन लगती है ऐसा फील होता है कि आप ने फेशर करवा लिया हो ओपनगर की शो करवा देती हूं आप देख सकते हैं इस वेक्स में आपको एक एक Quốc मिलती है एक स्टिक मिलती है याने स्पेचला मिलता है जिसकी हैप को ढूंड यूज रपाद जो चीया जाता है वश मेड भी स्ट्राइब ही है किस तना से इस मेक्स को ःूज करना होता है एंड से किलावा जब भी सो यूज कने तो टाइट ली सकाट व्लोज करके नहीं एक कोई प्रोब्लम नहीं यूज ट्रायाज अवो एंड इसकी इलावा ये जो वेolly से इसका जो वेट है 125 ग्रैम है एंड लोशन की बाटल देख सकते हैं मिनी साइस की होती है वाइट कलर का लोशन होता है अच्छी होती है इसके इलावा इस टाइब के कुछ वैक्स होती है आप देख सकते हैं सौफटर सी होती है यहनि कि इतनी हार्ड नहीं होती समर के लिए इसके इलावा मैनिफेक्ट बाई एवन ग्रीन हर बेल सौ नॉर्माली आपको इसी भी वैक्सिंग करते हैं यानि कोल्ड वैक्स यूस करते हैं तो समर में बिल्कुल ओके रहती है इसली अप्लिकेशन हो जाती है बट अगर आप इसको वेंटर में यूस करते है तो थोड़ आप इजी वे में वैक्स करेंगे आपके साथ शेयर कर देती हूं इस वैक्स को समर एंड विंटर यानि ओल टाइप के वैदर पर यूस कर सकते हैं तो वैक्सिंग करने के लिए सबसे पहले इस तरह से एक लेयर लगा लेंगे आपको बिल्कुल थिन लेयर लगानी होती है थिक लेयर लगाएंगे तो प्राब्लम होता है आपको वैक्सिंग करने में तो अगर आप बिगनर है तो थोड़ी थोड़ी से को एंटिटी लेके रिमूफ करें अगर आपको कोई प्राब्लम नहीं है तो आप ज्यादा ले सकते हैं यानि कि ये वन टाइम पे ही फुल ले हेर को रिमूफ कर देती है डिफरेंट कलर्स में मार्केट से मिल जाती है और आपके स्किन काफ़ी सौफटर नीट एंड क्लीन हो जाती है इसके यूज करने के बाद सो काफी जादा लेडिस के यही कुशिन आते हैं क्या वेक्सिंग से हेर की ग्रोध कम होती है या नहीं तो जिरी बिल्कुल आपके हेर की ग्रोध कम होती है वेक्स करने से चाहे आप फेस वेक्स करें या फिर हैंड वेक्स या लेक्स या फुल बाडी वेक्स करें वेक्स कर के हेर की ग्रोथ में इजाफा हो जाते हैं या आपके हेर की ग्रोथ भड़ जाती है और काफी जादा आपके फेस पे हेर आना शुरू हो जाते हैं अगर आप अपर लिप बनाते हैं या फुल फेस त्रेट करते हैं उसके कुछ टाइम बाद ही आपके फेस पे हेर की ग्रोथ ह साब हो जाती है सो अगर आप चाहते हैं कि आपके फेस के हैर की गरूथ कम हो और यह बहुत ही अच्छा सा लगा तो आप बर्कुल वेक्स की हैल्ब से अपने हैरえー को कम कर सकते हैं एंड जब आप वैक्स कर ले फुल हैंड या फुल फेस वैक्स करने के बाद आप आफ्टर लोशन लगाएंगे यह जो लोशन है काफी अच्छा सा होता है इसके इलावा कोई साथ भी अगर आप वैक्स यूज़ करते हैं अपनी स्किन पर तो उसके बाद आपको पल का इशू हो जाता है या कोई प्रॉब्लम हो जाती है रैडिश का इशू हो जाता है जो डिफरंट प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको सोधिंग लोशन का यूज़ यानि के आफ्टर वैक्स लोशन यूज़ करना जरूरी होता है सो फ्रेंड अगर आप चाहते हैं क तो बहुत इच्छी बात है और घर बेटे आप एजली वैक्सिंग कर सकते हैं वो भी पॉलर जैसा रेजल्ट आपको मिलेगा सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो पर अल्ला हाफिज